अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुर्तज़ा खान और आप देख रहे हैं Murtaza Stories. दोस्तों, ram mandir और बाबरी मस्जिद का जो फैसला है वो बहुत ही जल्द आने वाला है। उम्मीद जताई जा रही है कि 17 नवंबर तक इस पर फैसला आ जाएगा, पर 16 और 17 को सैटरडे और संडे यानी सुप्रीम कोर्ट का छुट्टी का दिन है, तो उस दिन बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है कि उस दिन फैसला सुनाएंगे। तो उम्मीद ये है कि पंद्रह या पंद्रह से पहले ही फैसला दे देंगे chief justice of India Ranjan Gogoi, यानी 10 दिन बाकी है सिर्फ आप फैसला आने पे। पर दोस्तों आज हम इस वीडियो में ये बात करेंगे जिस दिन फैसला आएगा देश का सबसे बड़ा और सबसे पुराना केस जिसको 134 साल हो गए हैं, जब जिस दिन फैसला आएगा तो देश का माहौल कैसा होगा, कैसी कैसी तैयारी रहेंगी। तो बताने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर दिए, अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँ दोस्तों आपको पता चल जाएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिस दिन बाबरी मस्जिद और ram mandir का जब फैसला आएगा तो आपको भारत बंद जैसे माहौल देखने को मिल सकता है। वहीं आपको बता दूं कुछ लोगों को नज़रबंद रखने की भी बात सामने निकल कर आ रही है। दोस्तों मेरठ जो ज़िला है वो बहुत ही बताए, वहाँ पर दंग कुछ भी बात होती तो वहाँ पर हिंदू मुस्लिम बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो इस वजह से वहाँ पर योगेश शर्मा है, 2 अप्रैल 2018 में योगेश शर्मा बीएसपी के पूर्व सांसद थे, उनके समेत एक सौ तिरासी लोगों के नाम आए थे दंगा भड़काने में। तो उन योगेश शर्मा जी को और उनके समेत एक सौ तिरासी लोगों को नज़रबंद करने की भी बात सामने निकल कर आ रही है जिस दिन फैसला आएगा। दोस्तों जिन जिन के लोगों के नाम दंगा भड़काने में आरोपी हैं तो उनको नज़रबंद भी करने की बात सामने निकल कर आ रही है जिस दिन फैसला आएगा। वहीं यह भी बताया जा रहा है दोस्तों कि साइबर सिक्योरिटी से भी ये कह दिया है कि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा नज़र बनाए रखें, कोई भी माहौल बिगाड़ने की कोशिश करता है, कोई ऐसा पोस्ट डालता है या कोई मैसेज ऐसा शेयर करता है जिससे माहौल बिगड़ जाए, दंगा हिंसा हो जाए, उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं दोस्तों एसएसपी एसएचओ रोज़ाना 40-40 मीटिंग कर रहे हैं मेरठ ज़िले में, अयोध्या ज़िले में, सारे ज़िलों में। उत्तर प्रदेश राज्य में ज़्यादा सख्ती होती दिख रही है और सभी पक्ष के लोगों से मीटिंग कर रहे हैं और बता कह रहे हैं कि जो भी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है उसको आप माने और हिंसा ना हो, कोई भी माहौल खराब ना हो। दोस्तों तो, तो दोस्तों यही तैयारियां हो रही हैं और जिस दिन फैसला आएगा उस दिन आपको भारत बंद जैसे माहौल देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए आप क्या सोचते हैं कि किसके पक्ष में फैसला आ सकता है, क्या हिंदू पक्ष में या मुस्लिम पक्ष के, किसके पक्ष में फैसला आ सकता है। आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मैं जब भी नई वीडियो लेकर आऊँ तो आपको पता चल जाएगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही। अस्सलाम वालेकुम।